Hello students, welcome to our YouTube study channel Mathematics. तो इस वीडियो हम करने वाले हैं class nine exercise seven point two का क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें दिया है in triangle A B C is an isosceles triangle in which A B is equal to A C. मतलब ट्रायंगल ए बी सी कौन सा है, ये ट्रायंगल ए बी सी ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसमें ए बी और ए सी क्या है, इक्वल है। ठीक है, आगे दिया है side B A is produced to D such that A D is equal to A B. मतलब साइड ए बी, इस साइड को अगर डी तक बढ़ा दिया जाता है तो क्या हो जाता है कि A D side A B के इक्वल हो जाती है, यानी कि ये तीनों साइड्स आपस में क्या हो जाती हैं, इक्वल हो जाती हैं। ठीक है, फिगर में देखो आप, मार्क किया हुआ ऑलरेडी मैंने। आगे दिया मैं show that angle B C D is a right angle. मतलब बी सी डी कौन सा एंगल हो गया, ये बी सी डी, ये वाला, ये पूरा एंगल। ठीक है, ये बोल रहा है हमसे ये नाइन्टी डिग्री का, ये हमें प्रूव करना है। समझ में आया? सबसे पहले देखो ये क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। अब आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो इसका क्या मतलब है, ये दोनों साइड इक्वल है, ये हमें दिया हुआ ऑलरेडी। तो यानी कि इसके सामने वाला एंगल, यानी कि ये वाला एंगल और इसके सामने यानी ये वाला एंगल, ये क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे ना। आप सबको पता है angles opposite to the equal side are equal. इसी तरह से ये भी तो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया भाई, ये इसके बराबर है लेकिन साथ में इसके बराबर भी तो है, है ना। ए बी के बराबर दिया है हमें, लेकिन साथ ही साथ ए बी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। तो यानी ये और ये भी क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो यानी आपका जो ट्रायंगल है ए सी डी, ये भी क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो इसके भी सामने वाले एंगल्स हैं वो भी क्या हो जाएंगे, इक्वल। यानी कि ए डी के सामने वाला एंगल कौन सा है, ये वाला है ना, और ए सी के सामने वाला एंगल कौन सा है, ये वाला, ये भी तो इक्वल हो जाएंगे। इस एंगल को अलग कलर से बनाता हूं मैं, इसको बनाते हैं रेड से। ठीक है, ये रेड से, ये रेड से। अभी समझ में आया, ये ट्रायंगल अलग है और ये ट्रायंगल अलग है। तो हम कुछ भी करें इससे पहले हम क्या अपने ट्रायंगल्स को नाम दे देते हैं। सपोज ये वन है, ये टू, ये थ्री एंड ये हो गया एंगल फोर। ठीक है, ये हमारे पास चार एंगल इसमें। इसको प्रूव करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने आपको क्या बताया था सॉल्यूशन में सबसे पहले हमें क्या करना है, गिवन लिख देना है। क्या, गिवन। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इधर गिवन, गिवन। तो गिवन क्या क्या है हमें, गिवन है कि A B is equal to A C, है ना। और क्या गिवन है, और गिवन है हमें कि A B is equal to A D, ठीक है, ये चीज़ें हमें दी हुई है। और इसके बाद क्या करते हैं हम, इसके बाद हम लिखते हैं हमें क्या प्रूव करना है, टू प्रूव क्या है, है ना। तो हम लिखेंगे इधर टू प्रूव, प्रूव क्या करना है, तो हमें प्रूव करना है angle B C D is equal to ninety degree. ठीक है, ये हमें प्रूव करना है। आगे देखेंगे हम प्रूफ, प्रूफ। ठीक है, तो सबसे पहले हम लेंगे ट्रायंगल ए बी सी। ठीक है, इस वाले ट्रायंगल को देखते हैं हम। तो हम यहाँ लिखेंगे in triangle, in triangle A B C. ठीक है, in triangle A B C ये वाला एंगल, एंगल वन इक्वल हो जाएगा किसके, एंगल टू के। ठीक है, इसको लिख लेते हैं हम पहले कि angle one, angle one is equal to angle two. समझ में आया? अगर आपको ऐसे नहीं पड़ता है तो आप क्या कर सकते हो, किसी को भी नाम मत दो। ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा कि angle B is equal to the angle, कौन सा एंगल है ये, ए सी बी या बी सी ए। ठीक है, कुछ भी, ये हो जाएगा equal angle B C A. ठीक है, रीजन क्या हो जाएगा, angles opposite to the equal sides of a triangle are equal. ठीक है, इसको हम दे देंगे नाम इक्वेशन वन। ठीक है, इसी तरह से अब ये वाला ट्रायंगल लेंगे यानी ए सी डी। ठीक है, तो यह लिखेंगे हम कि in triangle, in triangle A C D, इसमें क्या है, इसमें भी तो भाई एंगल डी इक्वल हो जाएगा किसके, एंगल ए सी डी के। ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा angle D is equal to angle A C D. इसका भी रीजन सेम हो जाएगा, angles opposite to the equal sides of a triangle are equal, और इसको दे देंगे हम इक्वेशन टू नाम। ठीक है, अब एक काम हमें करना है, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देना है। क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो यहाँ लिखेंगे हम on adding, on adding equation one and two. अब इन दोनों इक्वेशन को अगर हम ऐड करते हैं तो क्या होता है कि angle B plus angle D is equal to कितना हो जाएगा, angle B C A plus angle A C D. ठीक है, angle B C A plus angle A C D. तो ये दोनों को अगर ऐड कर देंगे तो ये पूरा एंगल बन जाएगा यहाँ से यहाँ तक। क्या नाम है इसका, बी सी डी। तो यहाँ लिखेंगे हम कि angle B plus angle D is equal to angle B C D. ठीक है, इसको हम नाम दे देंगे इक्वेशन नंबर थर्ड। इतना समझ में आया? ठीक है, इसके आगे हम इधर ही समझते हैं साइड में। अभी देखो हम यहाँ पे क्या है, अपना पूरा ट्रायंगल लेंगे, ये पूरा बी सी डी। तो यहाँ लिखेंगे हम in triangle B C D, ठीक है। क्या हो सकता है कि अगर इन तीनों एंगल्स को हम ऐड कर दें तो कितना होना चाहिए, वन एटी डिग्री होना चाहिए, है ना। एंगल सम प्रॉपर्टी यही कहती है कि अगर किसी भी ट्रायंगल्स के तीनों एंगल्स का सम किया जाए तो कितना होना चाहिए, वन एटी डिग्री होना चाहिए। तो हम यहाँ करेंगे एंगल बी, यानी angle B plus angle D plus angle D plus angle B C D, ठीक है। क्या निकाला हमने, angle B C D, B C D. Angle C नहीं कह सकते, क्यों? क्योंकि एंगल सी ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा। तो क्या कहेंगे हम इसको, एंगल बी सी डी कितना होना चाहिए, वन एट्टी डिग्री होना चाहिए। रीजन आप लोग लिख देंगे angle sum property of triangle, ठीक है, इतना लिख सकते हैं आप। तो देखो from equation third, equation third में क्या है, angle B plus angle D is equal to कितना है, एंगल बी सी डी। तो हम इसको सब्सटीट्यूट कर सकते हैं यहाँ से। So angle B plus angle D को अगर हम एंगल बी सी डी से सब्सटीट्यूट कर दें तो क्या हो जाएगा, ये angle B C D plus angle B C D is equal to one eighty degree. कहाँ से आया, तो ये आया फ्रॉम इक्वेशन थ्री। तो B C D plus B C D कितना हो जाएगा, to B C D equal में कितना होगा, वन एट्टी डिग्री, ठीक है। बी सी डी को यहाँ अकेला करेंगे तो ये हो जाएगा बी सी डी, ये मल्टीप्लाई में है तो इक्वल टू को दूसरी साइड जाएगा तो किसका हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, तो ये हो जाएगा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो यानी कि आ गया हमारा कि angle B C D is equal to ninety degree, ठीक है। यही हमें प्रूव करना था। आगे हमें एक छोटी सी लाइन लिखनी है, हैंस प्रूव्ड, है ना, सिंपल इजी है। इन क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ अपने कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी लगेंगे, ठीक है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।
Tell me pretty lies, look me in the face.